दोस्तों, आज की कहानी है पूनम का इंस्पेक्टर पति। चलो दोस्तों, कहानी को शुरू करते हैं। पूनम बहुत उदास थी और सामान बांध रही थी। नितिन की तीन महीने में फिर से बदली हुई थी और उसे कल ही लौटना था। नितिन बिना खाए पिए ही चला गया था। साल की सबसे बड़ी अमृत पूर्णिमा थी और उसका व्रत था। उसने सुबह पूजा की और नितिन के लिए नाश्ता बनाया, परंतु नितिन तो पुलिस जीप में बैठ सुबह ही थाने को निकल गया था। नितिन इंस्पेक्टर था, वो भी ईमानदार, तो उसे ट्रांसफर रूपी तोहफा मिलता रहता था। इस बार तीन महीने बाद ही मिल गया था। कल ही निकलना था। पूनम को बहुत गुस्सा आ रहा था कि हर बार तो छह महीने तो होते थे और इस बार सोच सोच उसकी आंखें बह रही थी और पूरे सामान पर जो भी वो बांधती उस पर अपने निशान छोड़ती थी। तभी निधि का मैसेज आया। मोबाइल बज उठा। निधि का मैसेज पकड़ा तो वह बिखरी गई, फूट फूट कर रोने लगी। निधि ने लिखा था, पूनम कल तुम्हारे जन्मदिन पर हम सभी सखियां ने मिलकर शाम को पार्टी रखी है और हम चाहते हैं कि तुम और नितिन साथ में वहाँ आओ, क्योंकि नितिन की वजह से परिया की जान बसी है और उन गुंडों को सजा मिली, इसलिए हम उन्हें भी सम्मानित करना चाहते हैं। पूनम तुम जरूर आना। पूनम ने अपने आंसू पोंछे और भगवान से प्रार्थना करने लगी कि हे भगवान, अगर ये बदली रुक गई तो मैं अपने पूर्णमास का व्रत कल सुबह अमृत वाली खीर खाकर ही खोलूंगी और तुम्हारे अमृत को जितने गरीबों तक होगा उतना ही मैं जरूर पहुंचाऊंगी। आज तो चंद्र देव से अमृत बरसेगा, कृपया भगवान मेरे चांद को भी खुश कर दीजिए, उन्हें ये सजा मत दीजिए, कहकर उसने हाथ जोड़ लिए। फिर वो उठी, उसने अपने आंसू पोंछे और अपने काम में लग गई। कल ये शहर छोड़कर हमेशा के लिए एक नई जगह नई जिंदगी तो शुरू करनी ही थी। इधर नितिन दोपहर को भी भोजन के लिए नहीं आया। रात हो गई। पूनम ने देखा चांद धीमे धीमे ऊपर आ रहा था। उसे खीर बनाने रखनी थी पर मन स्थिति नहीं था उसका। उसने पूजा के लिए दिया मन्नत दोहराई और नितिन का इंतजार करने लगी और खुद से बोली, आज तो उसका भी व्रत हो गया। खीर बनाने का समय निकट आ रहा था। नौ बजने को थे पर नितिन का कोई अता पता नहीं था। उसका मन बेचैन होने लगा। उसने चावल निकाले ही थे कि नितिन की आवाज आई, पूनम पूनम। दौड़कर बाहर आई। नितिन ने उसे देखते ही कहा, तुम्हारी दुआ कबूल हो गई, मेरा ट्रांसफर रुक गया, अब हम पूरे साल भर यहीं रहेंगे। और खुश होकर उसे बाहों में भरकर जोर से घुमा दिया, फिर उसे सीने से लगा दिया। पूनम ने सुना तो जल्दी से चांद को धन्यवाद दिया और बोली, चलो हटो, मुझे खीर बनानी है बहुत सारी। नितिन ने कहा, क्यों जी, पूरे शहर को खिलवाओगी क्या अपना अमृत? पूनम बोली, अरे बाबा, मैंने मन्नत मांगी थी कि अगर मेरे चांद आज खुश होकर घर लौटे तो मैं उस चांद का बरस रहा अमृत ज्यादा से ज्यादा गरीबों तक पहुंचाऊंगी। फिर हंसकर कहा, समझे पूनम के चांद। फिर उसने अपनी आंखों को अपने आंचल से पोंछा और अंदर खीर बनाने चली गई। नितिन ने चांद को देखा, उसे लगा सचमुच आज चांद से अमृत बरस रहा है और वही अमृत उसके पूनम के चांद में भी है जो उसकी दुआ हर बार उसे लग जाती है। उसने चांद को नमन किया और अंदर चला गया। दोस्तों यह कहानी उन लोगों के लिए है जो मन्नत और दुआ पर विश्वास नहीं करते। दोस्तों दुआ से बढ़कर कोई नहीं होता और भगवान से मांगी दुआ भी कभी खाली नहीं जाती और मन्नत भी कभी खाली नहीं जाती।
ता।
भगवान हमारी इच्छा जरूर पूरा करता है। दोस्तों ये कहानी कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। अगर कहानी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही एक और नए वीडियो के साथ। तब तक बने रहे हमारे साथ।